हेलो दोस्तों, तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो यूपी Police Constable की वैकेंसी 60244 पोस्ट पदों में वैकेंसी आई है, उसमें आप लोगों का जो डिमांड था कि तीन साल की छूट दे दी जाए, तो फाइनली वो तीन साल की छूट दे दी गई है। पूरा डिटेल्स इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आज तक के माध्यम से क्या कहा जा रहा है, किस तरीके से आप लोगों को तीन साल की छूट मिलने वाली है। पूरा डिटेल्स अच्छे तरीके से हम बताने वाले हैं। तो जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो स्क्रीन पे कि ये आज तक के ऑफिशियल वेबसाइट पे आया हुआ है। अभी अभी जस्ट आपका जो ये न्यूज़ है वो आठ बजे पब्लिक हुआ है, यानी कि आज रात आठ बजे पब्लिक हुआ है। इसमें कह रहा है कि यूपी police भर्ती आयु सीमा में तीन साल की छूट देने का फैसला, आज तक की खबर का बड़ा असर। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने डीजीपी और गृह विभाग को यूपी Police Constable भर्ती में आयु सीमा में छूट के निर्देश दे दिए हैं। इस भर्ती में आयु सीमा में तीन साल तक की छूट दी जाएगी, यानी कि पहले 18 से 22 तक का आप लोग को एज दिया जा रहा था, अब इसे बढ़ाकर 18 से 25 तक कर दिया जाएगा जनरल कैटेगरी के लिए, और बाकी ओबीसी होगा, ओबीसी, एससी और एसटी के लिए आरक्षण मिलता था वो अलग छूट उनका मिलेगा। ठीक है, तो इसमें कह रहा है कि मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रमुख सचिव गृह को इस बार होने वाली police भर्ती में अभ्यर्थी की आयु सीमा में तीन वर्ष की छूट दिए जाने के निर्देश दे दिए हैं। आज तक पर चली खबर में लाखों नौजवानों के दर्द पर एक रिपोर्ट के बाद यूपी सरकार ने ये सुनवाई की है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने यूपी Police Constable भर्ती में आयु सीमा में छूट को लेकर डीजीपी और प्रमुख सचिव गृह को निर्देश दिए हैं। उत्तर प्रदेश police police भर्ती बोर्ड जल्द ही कांस्टेबल भर्ती में आयु सीमा में छूट का आदेश जारी करेगा, यानी कि ऑफिशियल नोटिस जारी करेगा। ये आज तक के माध्यम से बताया जा रहा है। यूपीपीआरपीबी द्वारा जारी नोटिफिकेशन के अनुसार यूपी police में कांस्टेबल के कुल छः साठ हजार दो सौ चौवालीस पदों पर भर्ती की जाएंगी, जिसके आवेदन प्रक्रिया 27 दिसंबर से स्टार्ट होगा। हालांकि ऐसे कई उम्मीदवार भी हैं जो इस नोटिफिकेशन से निराश थे। दरअसल यूपी Police Constable भर्ती के लिए पाँच साल बाद आवेदन मांगे गए हैं। ऐसे में जो लोग सालों से तैयारी कर रहे हैं वो अब ओवर एज हो चुके हैं। उनकी सरकार से मांग थी कि उन्हें आयु सीमा में छूट दे दी जाए। बता दें कि पहले जो आपका एज था वो 18 से 22 था, ठीक है, जो नॉर्मल एज आपका था वो 18 से 22 था। अब इसको बढ़ाकर तीन साल कर दिया गया, यानी कि तीन साल आपके एज में छूट दे दी गई है। अभी ये ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है, जल्द ही यूपी police को ऑफिशियल वेबसाइट पे नोटिस आएगा। तो दोस्तों आज का नोटिफिकेशन कैसा लगा प्लीज़ आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। अगर आप लोग को यूपी Police Constable की तैयारी करने में कोई भी दिक्कत आ रही है या फिर कोई भी आपको नोटिफिकेशन से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ चाहिए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और कोई प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। तब तक के लिए thank you, जय हिंद जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।